हाय फ्रेंड, आप सभी का एक और नए वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको सिखाएंगे Chrome Browser में आने वाले नोटिफिकेशन को कैसे बंद करें। दोस्तों अगर आपके Chrome Browser पर फालतू का मैसेज आता है और आप उसे बंद करना चाहते हैं और आपको पता नहीं कि कैसे Chrome Browser के नोटिफिकेशन को बंद करते हैं तो मैं आपको बताएंगे। गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। आइए दोस्तों जानते हैं कैसे Chrome Browser में आने वाले नोटिफिकेशन को बंद करते हैं। तो आपको Chrome Browser ऐप को ओपन कर लेना है। जैसे फ्रेंड आप Chrome Browser ऐप को ओपन करेंगे आपको ऊपर कोने में थ्री डॉट पर क्लिक करना है। जैसे फ्रेंड आप यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे आपको सेटिंग पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सेटिंग पर क्लिक करेंगे गाइज यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा नोटिफिकेशन का, आपको नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर नोटिफिकेशन पर क्लिक करेंगे गाइज यहाँ पर अलाउ नोटिफिकेशन के सामने एक बटन यहाँ पर ग्रीन रहेगा, आपको इस बटन को ऑफ कर देना है। जैसे फ्रेंड आप इस बटन को ऑफ करेंगे आपके फ़ोन में Chrome Browser पर आने वाले फालतू मैसेज बंद हो जाएगा। दोस्तों इस तरह से आप हमेशा के लिए आप अपने नोटिफिकेशन को बंद कर सकते हैं। चलिए दोस्तों फिर अगली वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।